Hello everyone, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे PIL, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिका। जैसा कि इसके नाम से ही लग रहा है, जनहित याचिका, जन मीन्स एक लोगों का बड़ा समुदाय और उनके हितों को प्रभावित करने वाला अगर कोई मुद्दा होता है तो वो एक नागरिक या नागरिकों का एक समूह किसी भी अदालत में, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकता है और उस मुद्दे पर, यानी कि जिससे वो प्रभावित हो रहा है, उसके निवारण कर सकता है। इस टाइप की जो जनहित याचिका होती है वो गरीब लोगों के लिए, यानी कि जो पर्यावरण से रिलेटेड जो होते हैं या फिर एक वर्ग समूह जिससे ज़्यादा प्रभावित होते हैं, उनके लिए जनहित याचिका जारी की जाती है। अगर हम बात करें जनहित याचिका की शुरुआत की, तो शुरुआत इसकी की गई थी अमेरिका में 1960 में। स्टार्टिंग इसकी जब की गई थी ना, तो एक ऐसे समूह के लिए की गई थी जिसमें गरीब जनसंख्या या जो हाशिए पर जो लोग चले जाते हैं, यानी कि उनको हम एक ऐसी प्रजाति होती है या लोगों का एक ऐसा समूह होता है, पॉपुलेशन का एक वो पार्ट होता है, यानी कि जो पॉपुलेशन है टोटल पॉपुलेशन में उनकी संख्या 2 या 3% ही होती है। तो इनका जो भी मुद्दे होते हैं ना, उनको उठाने वाला, यानी कि इनका जो प्रतिनिधित्व करने वाला कोई नहीं होता। तो जो लीगली जो रिप्रेजेंटेशन करता है ना, इनको कि प्रतिनिधित्व दिलवाता है, तो इनके लिए जनहित याचिका शुरू की गई थी। वहीं सेम अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत में भी लगभग 1980 के दशक में जनहित याचिका की शुरुआत की गई थी। लेकिन उससे पहले और भी हम इसके बारे में जानेंगे कि जनहित याचिका कैसे इसका विकास हुआ, इसने डेवलपमेंट कैसे किया, कौन-कौन सी ऐसी धाराएं आई या फिर कौन-कौन से ऐसे रिपोर्टेड जो केस बने कि जनहित याचिका लागू की गई। कौन जनहित याचिका जो होती है PIL को फाइल कर सकता है और किसके खिलाफ फाइल कर सकता है। इसमें अगर हम बात करें तो इसमें हम पांच जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फर्स्टली अगर हम बात करें कि कौन कर सकता है, तो इसका जवाब आता है कि कोई भी नागरिक या नागरिकों का एक समूह, किसी भी जो प्राइवेट के लिए, किसी के लिए नहीं होता कि कोई प्राइवेट संस्था के लिए या किसी एक व्यक्ति के लिए पर्सनली कोई जनहित याचिका दायर कर दे, ऐसा नहीं होता है। यानी कि वो किसके खिलाफ कर सकता है, वो होती है कि कोई भी जैसे स्टेट के खिलाफ कर सकता है या सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ कर सकता है या फिर म्यूनिसिपल की जो अथॉरिटीज होती हैं उनके खिलाफ भी जनहित याचिका दायर की जा सकती है। सेकंड पॉइंट इसमें आता है कि जो बात अगर हम करें इसमें कि कहाँ कर सकते हैं कि हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में दोनों में जनहित याचिका डायरेक्टली कोई भी अप्लाई कर सकता है, फाइल कर सकता है। अब बात आती है कि जनहित याचिका कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनके खिलाफ उठाई जाती है, लगाई जाती है। तो बेसिक अगर हम बात करें तो एक ऐसे मुद्दे जो मतलब एक बड़े समुदाय को प्रभावित करते हैं, जैसे हम इसमें ले सकते हैं पर्यावरण का मुद्दा।
कि जैसे पॉल्यूशन का है, आजकल जो देख रहे हैं हम कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। दिल्ली में भी जो पॉल्यूशन है उसकी चरम सीमा पर पहुंच रहा है, अब लोगों को सांस लेने में बड़ी तकलीफ हो रही है। एक होते हैं इसमें कि ऐसे मुद्दे जैसे टेररिज्म का मुद्दा हो गया कि उससे क्या है कि एक बहुत बड़े समुदाय को खतरा हो सकता है, तो उसके खिलाफ भी जनहित याचिका दायर की जा सकती है। साथ में अगर हम बात करें कि कुछ सेफ्टी के जो मैटर्स होते हैं, जैसे रोड सेफ्टी का कोई मुद्दा हो गया, उसमें भी जनहित याचिका यानी PIL फाइल की जा सकती है। इसी में आगे हम कुछ और इम्पोर्टेंट मैटर्स हैं कि जिनके खिलाफ PIL दाखिल की जा सकती है, उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो उसमें आता है कि बंधुआ मजदूर यानी कि बॉन्डेड जो लेबर्स होते हैं उनके अगर हितों की रक्षा नहीं हो रही है तो वो भी PIL को फाइल कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि बंधु, सबसे पहले हमें यहाँ समझना है कि बंधुआ मजदूर यानी कि जो बॉन्डेड जो लेबर्स होती है वो होती क्या है। बॉन्डेड लेबर्स में वो लेबर आती है कि जो काम तो करती है, यानी कि किसी साहूकार से या किसी बड़े आदमी से उन्होंने एक कर्जा ले लिया और उसके बाद उस कर्जे को उतारने के लिए उस वो क्या करते हैं, उनके यहाँ पे नौकरी करते हैं या मजदूरी करते हैं। उनको जो मजदूरी जो करते हैं उसका उनको कोई बेनिफिट नहीं मिलता, कोई उनको वेजेस नहीं मिलते, उनको कोई भी मजदूरी उनकी वापस नहीं मिलती पैसे के रूप में, क्योंकि वो अपना कर्ज उतारते हैं। तो इस टाइप की जो भी होते हैं ना, यानी कि बॉन्डेड जो लेबर्स होती हैं, वो बंधुआ मजदूर होते हैं, इनका मुद्दा होता है ना, वहां पर भी वो PIL दाखिल की जा सकती है। एक यहाँ पर आते हैं नेग्लेक्टेड चिल्ड्रंस, कि वो उपेक्षित बच्चे जिनको हम कह सकते हैं। नेग्लेक्टेड चिल्ड्रंस कौन से होते हैं कि जिनको जो पेरेंट्स की जो केयर होती है उनको वो नहीं मिल पाती, जो उनकी बेसिक नीड्स होती हैं जैसे एजुकेशन हो गया, अच्छा खाना उनको नहीं मिल पाता है, हेल्थ की अगर हम बात करें तो हेल्थ नहीं मिल पाती है। तो इस टाइप के यानी कि किसी भी एक बच्चे या बच्चों के एक समुदाय एक ऐसा है कि उनके जो हित हैं, जो उनकी ज़रूरतें हैं, अगर वो पूरी नहीं हो रही हैं तो वहाँ पर भी PIL दाखिल की जा सकती है। एक इसमें आता महिलाओं का मुद्दा है कि महिलाओं के अगर कहीं पर भी महिलाओं के साथ कहीं अत्याचार हो रहा है, कहीं शोषण हो रहा है उनका, चाहे वो कोई वर्कर्स होते हैं या होम पे काम करती है, किसी वर्क प्लेस पे जाती है, अगर उनके हितों की सुरक्षा नहीं हो रही है तो उसके लिए भी वो डायरेक्टली कोर्टों में PIL दाखिल कर सकती हैं। एक इसमें हमने बात की थी कि जो पोल्यूशन का जो मुद्दा होता है, यानी कि कोई भी अगर लग रहा है कि ऐसा पोल्यूशन ज़्यादा फैल रहा है जिससे लोगों की जो हेल्थ है उस पर भी हार्मफुल इफेक्ट्स हो रहे हैं, तो उसके खिलाफ भी PIL को दाखिल किया जा सकता है कोर्ट में। एक अगर हम बात करें ना कि इकोलॉजिक जो इकोलॉजिकल जो सिस्टम है अगर वो बैलेंस नहीं हो रहा है कहीं पे भी, अगर उसकी इम्बैलेंस अगर वो हो रहा है, कोई भी अगर उसके कोई जैसे ग्लोबल वार्मिंग का जो आ रहा है कि बार बार जो जो एटमॉस्फेयर है वो चेंजेस आ रहे हैं, उसमें भी जो क्लाइमेटिक चेंजेस आ रहे हैं, तो इस टाइप के मुद्दे भी जहाँ पे होते हैं ना वहां पर भी कि उनको रोका जाए, इनको रोकने के लिए तो वहां पर भी PIL दाखिल की जा सकती है। एक आता है कि जो हमारे कल्चरल हैं, जो हेरिटेजेस हैं, उनको सुरक्षा के लिए कि उनको बचाना है, उनकी अगर कहीं लग रहा है कि भाई लोगों के ऐसे काम करने से या किसी फैक्ट्री के चलने से या एक यानी कि अगर हम देखें ना कि डेवलपमेंट तो कर रहे हैं कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के खातिर अगर किसी भी जो हमारे हेरिटेज हैं, जो कल्चर हैं, जो बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, अगर उनको नुकसान कहीं ना कहीं हो रहा है तो उसके खिलाफ भी कि उसको बचाने के लिए, हमारी जो पुरातन जो संस्कृति है उसको बचाने के लिए भी PIL दाखिल की जा सकती है। कि PIL का विकास कैसे हुआ, कैसे इसका डेवलपमेंट हुआ। अगर हम बात करें कि किसी भी आर्टिकल या कोई भी कानून ऐसा नहीं है जिसमें PIL के बारे में जिक्र हो, यानी कि कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं है, केवल न्यायाधीशों के निर्णयों से ही इसका विकास हुआ है, वहीं से ये निकल कर आया है। तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट निर्णय लिए गए कि जो PIL की इंपॉर्टेंस यानी कि उसके विकास को भी शो करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि भारत में PIL का विकास यानी कि जो डेवलपमेंट हुआ जनहित याचिका का, उसके कौन से ऐसे निर्णय रहे कि जिनसे भारत में भी जनहित याचिका का विकास हुआ। अगर फर्स्टली हम बात करते हैं 1976 की, जो इसकी शुरुआत की गई थी वो थे जस्टिस आर कृष्णा अय्यर द्वारा, जिन्होंने क्या किया था कि मुंबई कामगार सभा वर्सेस अब्दुल भाई एक केस बना था, लेकिन हम इसको पहला केस या पहली याचिका भारत की नहीं बता सकते क्योंकि इसमें ये वैसे तो पहली थी लेकिन इसके खिलाफ कोई रिपोर्ट फाइल नहीं की गई थी, यानी कि रिपोर्टेड केस ये नहीं था। पहला रिपोर्टेड केस अगर हम बताते हैं भारत का तो वो आता है 1979 का, उन्नीस सौ उनासी में जो याचिका दायर की गई थी वो केस जो था वो कौन सा था, Hussainara Khatoon versus state of Bihar. अब इसमें क्या था कि जो हुसैनारा खातून ने अदालत का ध्यान बिहार की उन जेलों की तरफ, यानी कि वो जो कैदी वहां पे बंद थे उनकी अमानवीय स्थिति, यानी कि उनके साथ एक अमानवीय व्यवहार किया जा रहा था, उस तरफ दिखाया। और साथ ही में जो विचाराधीन कैदी थे कि उनको एक, एक लॉन्ग टाइम पीरियड तक उनको जेल में रखा जा रहा था, तो इसकी तरफ ध्यान दिलवाया गया। और इससे परिणाम क्या निकला, इससे परिणाम ये निकला कि जो चालीस हजार कैदी थे उनको रिहा किया गया और साथ में अदालत ने निर्णय दिया कि जैसे भी इस तरह के जो भी मामले होते हैं, जो विचाराधीन जो कैदी होते हैं उनका जल्दी से जल्दी उनके निर्णय लिए जाएं और फैसला दिया जाए। ये इसमें एक इम्पोर्टेंस पॉइंट था। भारत में एक और निर्णय लिया गया कि जब भी कैदियों को पुलिस हिरासत में लेगी तो सबसे पहले उनके रिश्तेदारों को या उनसे संबंधित जो भी व्यक्ति उसको जल्दी से जल्दी सूचित करेगी। अब ये फैसला कहाँ से लिया गया था, ये लिया गया था D K Basu versus state of West Bengal के केस से, कि उसमें बताया गया था कि एक पत्र याचिका थी कि जिसमें बताया गया था कि जो पश्चिम बंगाल की जेलों में जितने भी कैदी हैं उनकी अमानवीय रूप से मौत हो रही थी, यानी कि बार-बार उनके जो डेथ के केसेस आ रहे थे। तो ये निर्णय भी भारत में जनहित याचिका से ही आया था।
शुरुआत तो भारत में जनहित याचिका की जस्टिस आर कृष्णा अय्यर द्वारा की गई थी, लेकिन भारत में जनहित याचिका के चैंपियन किसको माना जाता है, वो माना जाता है जस्टिस पी एन भगवती को, क्योंकि भारत में एक न्यू इरा, एक नए युग का, जो जनहित याचिका के नए युग की अगर शुरुआत किसी ने की तो वो थे जस्टिस पी एन भगवती। एक इसमें और इंपॉर्टेंट केस की अगर हम बात करें तो वो है M C Mehta versus Union of India. इसमें हम बता सकते हैं कि जो एमसी मेहता थे वो पेशे से वकील और पर्यावरणविद थे, यानी कि जो पर्यावरण के मुद्दों के प्रति ज्यादा सचेत रहते थे। उन्हीं के प्रयासों से बहुत सारे ऐसे निर्णय लिए गए जो पर्यावरण की सुरक्षा के लिए उठाए गए कदम माने जा सकते हैं। उन्होंने बहुत से मुद्दे ऐसे उठाए, यानी कि 40 इंपॉर्टेंट ऐसे मुद्दे हम बता सकते हैं कि जो उन्होंने उठाए थे पर्यावरण की सुरक्षा के लिए। उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट हैं, जैसे दिल्ली एयर पोल्यूशन का जो हम बता सकते हैं कि दिल्ली में जो वायु प्रदूषण ज़्यादा बढ़ रहा था, कि उसी के बाद में सीएनजी की बसों को लगाया गया था कि डीजल की जो बसें हैं वो ज़्यादा वायु प्रदूषण फैला रही हैं तो उनको कम किया जाए। दूसरा पॉइंट था इसमें गंगा प्रदूषण का, कि गंगा का जो जल है वो ज़्यादा प्रदूषित हो रहा है तो उसके खिलाफ भी जो याचिका दायर की गई और उसकी सफाई के लिए भी अभियान चले। वायु प्रदूषण का जो मामला ज़्यादा बढ़ रहा था तो जो रिहायशी जो इलाके थे वहां पर एक लाख से ज्यादा ऐसी औद्योगिक इकाइयां थी जो प्रदूषण को बढ़ा रही थी, तो उन एक लाख इकाइयों को रिहायशी इलाकों से हटाकर दूसरी जगह पर स्थानांतरित किया गया था। एक और केस हम इसमें बता सकते हैं, Vishakha versus state of Rajasthan, जो जजमेंट आया था इसमें आया था 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में इसमें जजमेंट मिला था। इसमें बताया गया था कि जो वर्क प्लेसेस हैं वहां पर सेक्सुअल हरासमेंट और वायलेंस जैसे जो केसेस बनते हैं वुमेन्स के प्रति, उनको कम किया जाए। 2013 में जो प्रिवेंशन, प्रोहिबिशन और रिड्रेसल जो एक्ट 2013 आया वो इसी के बाद में आया, और इसी के बाद जो आर्टिकल 14, आर्टिकल 19, आर्टिकल 21 में भी अमेंडमेंट किए गए और महिलाओं को एक प्रतिष्ठित स्थान और उनके कार्यस्थल पर उनके साथ कोई भी ऐसी घटना ना हो उसके निवारण के बारे में बात की गई। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट मैटर की अगर हम बात करें फूड अडल्ट्रेशन, हम उसमें बता सकते हैं जो PIL के अंडर ही आता है, यानी कि उसके खिलाफ भी PIL दाखिल की जा सकती है। सबसे पहले हमें समझना है कि फूड अडल्ट्रेशन होता क्या है, खाद्य अपमिश्रण, यानी कि फूड प्रोडक्ट की क्वालिटी में जब चेंजेस आ जाते हैं, यानी कि हम उसमें बता सकते हैं कि कुछ भी जब उस फूड प्रोडक्ट में मिला दिया जाता है, मिलावट कर दी जाती है, तो उसको कहते हैं फूड अडल्ट्रेशन। जैसे दूध में पानी मिला देना, घी में वनस्पति तेलों को मिला दिया जाता है, या फिर हल्दी पाउडर और मिर्च के पाउडर में जब लाल और पीले जो पाउडर्स होते हैं उनको मिला दिया जाता है तो उसको हम फूड अडल्ट्रेशन बोलते हैं। अब हम देखते हैं कि ऐसे जो याचिकाएं दायर की जा सकती है तो उसके परिणाम क्या निकले। 1955 में prevention of food adulteration act आया कि जो भी फूड अडल्ट्रेशन के जो यानी कि जो खाद्य पदार्थों में जो भी मिश्रण किया जाएगा ना उसके खिलाफ, उसके निवारण के लिए कानून आया। वही अगर हम बात करें 2006 की तो FSSAI आया, यानी कि हम उसमें बता सकते हैं कि 2006 में food safety and standards authority of India लागू किया गया कि हम अभी भी देखते हैं जो भी फूड प्रोडक्ट्स आते हैं उन पे FSSAI की मोहर होती है कि वो शो करती है कि ये फूड प्रोडक्ट है जो वो सही है, यानी कि जो कुछ साइंटिफिक जो स्टैंडर्ड्स दिए जाते हैं उनको वो फुलफिल करता है, यानी कि उनको उन स्टैंडर्ड्स को वो पूरा करता है, तो ही हम उसको बता सकते हैं कि वो फूड प्रोडक्ट्स अच्छी क्वालिटी का है। इसी में जो झूठे नाम से अगर प्रोडक्ट बेचा जाएगा तो वो भी एक दंडनीय अपराध है। FSSAI के अध्यक्ष को अगर आप जानते हैं तो मुझे कमेंट करके उनका नाम बताएं, और अगर आप नहीं जानते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं कि PIL के ऐसी कौन से नेगेटिव पॉइंट है, यानी कि कौन सी ऐसी कमजोरियां हैं जो जनहित याचिका से जो निकल कर आती हैं। तो उसमें अगर हम पहली बात करें तो रोजगारों का बंद हो जाना, यानी कि पर्यावरण के मुद्दों के चलते जब किसी भी औद्योगिक इकाई को बंद किया जाता है तो उसमें लगे हुए कामगार जो मजदूर होते हैं, जिनका जीवन उनकी मजदूरी पर ही चलता है, तो उनका रोजगार भी उससे ज्यादा अस्त व्यस्त हो जाता है, उनका रोजगार उनसे छिन जाता है। तो ये एक इसकी सबसे बड़ी कमी नजर आती है। सेकंड अगर हम बात करें तो वो आती है जुडिशियल ओवररीच। तो हमें समझना है कि जुडिशियल ओवररीच न्यायिक अतिक्रमण होता क्या है। न्यायिक अतिक्रमण का मीनिंग होता है कि जब न्यायिक जो क्षेत्र है, यानी कि जुडिशरी जब अपने न्यायिक अधिकार क्षेत्र से भी बाहर काम करती है, कि जो ऐसे कुछ फैसले होते हैं जैसे पर्यावरण के और आर्थिक ऐसे फैसले या मुद्दे होते हैं जिन पर जुडिशरी लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के मामलों में भी दखल अंदाजी करने लगती है और अपनी प्रतिष्ठिता को ज्यादा दिखाती है, तो उसको हम जुडिशरी ओवररीच कह देते हैं। थर्ड पॉइंट हम यहाँ पे देख लेते हैं कि न्यायिक निर्णयों में देरी, कि जो भी PIL लगाई जाती है उसमें किसी भी मान लो ऐसे किसी पर्यावरण के मुद्दे पर वो लगाई गई या किसी भी ऐसे संस्था के प्रति लगाई गई जिनसे लोगों के हितों की असुरक्षा हो रही है, यानी कि वो अपने को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे, लेकिन उस याचिका के लगाने के बाद जो प्रोसेस होती है वो काफी लंबी चलती है और निर्णय वो बहुत देर से आता है, तो उसके जो भी मुद्दे के प्रति वो लगाई गई थी उसका निवारण काफी समय बाद निकल कर आता है। तो ये भी एक इसकी कमजोरी ही नजर आती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि वो फैक्टर्स कौन-कौन से हैं जिनसे PIL की जो ग्रोथ के लिए जो रिस्पॉन्सिबल हैं, यानी कि भारत में जनहित याचिका की जो ग्रोथ हुई उसके लिए रिस्पॉन्सिबल माने जा सकते हैं। तो उसमें हम बात करें तो अगर फर्स्टली हम बात करते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की कुछ ऐसी विशेषताएं हैं जिनसे कि जो जनहित याचिका है उसका काफी विकास हुआ है। तो जो अगर हम इसकी विशेषताएं देखते हैं तो उसमें पहली आती है रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है कि रिटर्न मिलता है, सभी फॉर्म्स रिटर्न में है, कोई भी उसको इग्नोर नहीं कर सकता। सेकंड अगर हम बात करें कि इसके पार्ट थ्री में जो इन, जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं और पार्ट फोर्थ में डायरेक्टिव जो प्रिंसिपल्स दिए गए हैं उनसे भी जो जनहित याचिका का काफी विकास होता है। जो फंडामेंटल राइट्स हैं और डायरेक्टिव जो प्रिंसिपल्स हैं वो क्या कर रहे हैं कि लोगों को एक कॉन्स्टिट्यूशन से या सरकार से जोड़ के रखते हैं कि अपने अधिकारों के प्रति वो जागरूक रहते हैं, उनके क्या क्या कर्तव्य है वो भी वो जानते हैं, तो उनमें एक अच्छी बॉन्डिंग दिखाता है, तो वो भी जनहित याचिका के विकास के लिए काफी महत्वपूर्ण है।
सेकंड अगर हम बात करें तो जो भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल 21 है जो जीवन जीने का अधिकार देता है। साथ में जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ और आर्टिकल्स दिए गए हैं, जैसे एजुकेशन का अधिकार मिलता है, जीवन जीने का अधिकार है, कहीं पे भी घूमने फिरने की आज़ादी है, इस टाइप के कुछ अधिकार ऐसे मिले हुए हैं कि जो जनहित याचिका के विकास को भी बढ़ाते हैं। थर्ड पॉइंट हम इसमें बता सकते हैं जुडिशियल इनोवेशन, यानी कि न्यायिक नवाचार जो भारत में दिए गए हैं गरीब और पिछड़े हुए वर्गों को। जैसे हम इसमें देख सकते हैं जो बंधुआ मुक्ति मोर्चा है, उस मोर्चे के तहत जो भी बंधुआ मजदूर हैं या जो गरीब हैं वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में अपनी याचिका लगा सकते हैं और उनकी सुनवाई भी होगी और उनका कोई खर्चा भी नहीं आएगा। तो इस टाइप के भी जो जुडिशियली जो इनोवेशन है वो भी भारत में PIL यानी जनहित याचिका के विकास में काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो रहे हैं।